सूलिन में 25 तारीक से अठार्मी, National Lawn Tennis प्रतियोगीता का आयोजिन किया जा रहा है इस प्रतियोगीता का शुम्भरम परदेश में मुख्यमंत्री, परदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर करेंगे प्रतियोगिता का समापन 28 फर्वी को होगा जिसका समापन पर्देश दिक्षामंत्री सुरेश भार द्वास करेंगे इस प्रतियोगिता में पर्देश फर्वी से पुलिस आईटी बीपी और पैरा मिल्टरी फोर्से के उच अधिकारी भाग लेंगे और अपनी प्रतिभा का प्रतियोगिता की मेजवानी करने का पहली बार मौका मिला है जिसमें आला पुलिस प्रशाशन जम करतियारियों में जुटा है अधिक चानकारी देते हुए जिला पुलिस अधिक शिकमोही चाबला ने बताया कि सोलन में अठार्मी नैशनल लॉन टैनिस प्रतियोगिता आयोजित होगी जिसमें उच अधिकारियों समेत डिज़ी पी स्तर के अधिकारी भाग लेंगे उन्होंने कहा कि इस तरह की प्रतियोगिता से जहां एक और खेल प्रतिवा का रास्टिस तर पर परदर्शन होगा वहीं सोलन के प्रेटन को और भी बढ़ावा मिलेगा उन्होंने कहा कि इस प्रतियोगिता में पुलिस की दो अंतरास्तिस तरके किलाड़ी भाग लेंगे जिससे खेल में रोमांच बना रहेगा और दर्शकों को खेल देखने में अनन्द पियाएगा इतीन्थ ओल इंडिया लॉन टैनिस टूर्णमेंट जो नैशनल लेवल इवेंट है हमारे हैं सोलन जिला में 25 से लेकर 28 तक हो रही है इसमें तक्रीबन 120 पार्टिस्पेंट्स आएंगे अल ओवर इंडिया पुलिस फोर्स पारा मिल्टरी फोर्स इटी बीप सीर प्या फित्यादी उनके पार्टिस्पेंट्स आएंगे इवन कुछ डिजीबी रांक्स अधिकारी भी रहेंगे इसमें दो खिलाडी है जो अल इंडिया के बाद उन्होंने इंटरनाशनल गेम में वर्ड पुलिस गेम में भी गोल जीता है वो इट्रैक्शन रहेंगे और क्योंकि खिलाडी आल इंडिया लेवल के हैं और गनाइज कराने में एक नाशनल स्थर की और गनाइज़ेशन में हमें मिला है। भहुत सारा फ्लो ऑफ ओफिसर्स आएंगे तूरिजम अट्राक्शन रहता है। और अपने अपने गर्व रहता है कि एक नाशनल इवेंट हिमाचल पूलिस ने हिमाचल स्थेट ने और गनाइज़ की है।